हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो स्टेडी विद रचना, आज की वीडियो में इन्वारिम्ट के कोशिन्स को इंकलूट किया गया है, चलिए स्टार्ट करते हैं जैब विवित्ता का अंतरास्टी कार्याले कहां है, आपके ओप्शन्स हैं, बैनिश, रोम, जिनेवा, पैरिस और इस कोशिन्स का राइट अंसर है, रोम, जैब विवित्ता का अंतरास्टी कार्याले रोम में है, नेक्स कोशिन्स, ग्रीन एकोनोमी किसके नित्रत में है, आपके ओप्शन्स हैं, यूनाइटेड नेशन इन्वारिमेंट प्रोग्राम, यूरोपेन यूनियन, आई यू और इस कोशिन्स का राइट अंसर है, यूनाइटेड नेशन इन्वारिमेंट प्रोग्राम, ग्रीन उकनोमी, यूनाइटेड नेशन इन्वारिमेंट प्रोग्राम के नित्रत में है, नेक्स कोशिन्स, निम लिकित 25 सम्मिलन में से, कौन सा इस्थाई कारवनिक प्रदूसक से मानव स्वास्त और पर्यावरेड की रक्षा करने के लिए है आपके option है और इस question का right answer है Stockholm सम्मिलन इस्थाई कारवनिक प्रदूसर से मानव स्वास्त और पर्यावरेड की रक्षा करने के लिए है next question hydroponic किस से संबंदित है आपके option से पोदों की बहुत सी संस्कृती, जल संदक्षन, पर्यावरेड संदक्षन, सब्दियों के अध्यन और इस question का right answer है पोदों की बहुत सी संस्कृती hydroponics पोदों की प्रजातियों से संबंदित है next question जवाई के जंगल किस प्रदेश में है आपके option से राजिस्तान, उत्तरप्रदेश, मद्दिप्रदेश, बहार और इस question का right answer राजिस्तान जवाई के जंगल राजिस्तान में है जो पाली जिले में है इन्हें conservation reserve status मिला हुआ है next question वन्नी जीव संरक्षण के छेतर में अदम सहास दिखाने वाले को कौन सा प्रुस्कार दिया जाता है आपके options हैं इंद्रागांधी पर्यावन प्रुस्कार, मैदिनी प्रुस्कार योजना, अमरता देवी विश्नोई प्रुस्कार, पितामबर पंत राज्ची प्रुस्कार और इस question का right answer है अमरता देवी विश्नोई प्रुस्कार अम्रता देवी विश्णोई प्रुष्कारवनी जीव संरेश्टेंड के छेत्र में अदम सास दिखाने वाले को दिया जाता है इसमें एक लाख रुपे की राशी प्रदान की जाती है समताप मंडल की ओजोन गेस की परत की मोटाई किस एकाई से ना पी जाती है आपके ओप्शन से हैं सी एवर्ट्स, डॉपसन इकाई, मेलसन इकाई, इन में से कोई नहीं और इस क्वेश्चिन का राइट अंसर है डॉपसन इकाई ओजोन परत की खोज, 1913 में फ्रेंच विग्यानिक चार्स फाब्रे और हैंरी विस्सोन ने की थी इसके गुड़ का अध्यन विग्यानिक जी एम भी डॉपसन ने किया और नहीं इसकी मोटाई मापने के लिए स्पेक्ट्रो फोटो मीटर रिक्सित किया उनी की नाप पर ओजोन प्रत की मोटाई डॉपसन इकाई की नाप पी जाती है नेक्स्ट कोशन किस सहर को टाइगर गेटवे ओफ इंडिया कहा जाता है आपके ऑप्शन से बोपाल, नागपूर, मैसूर, लखनौ और इस कोशन का राइट अंसर है नागपूर मारास्ट किस सहर नागपूर को टाइगर गेटवे ओफ इंडिया कहा जाता है विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली greenhouse gas है कौन सी आपके options हैं कारवन डायोकसाइड जलबास सल्फर डायोकसाइड ओजोन इस question का right answer है जलबास जलबास सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली greenhouse gas है ये साफ आसमान में 36-66 और बादल वाले आकास में 66-86 परसीज तक greenhouse प्रवाव अक्पन करती है next question Montrix record किसका registered है आपके options हैं खत्रे में इस्तित विदेशी प्रजातियां खत्रे में इस्तित वन्य प्रजातियां मानव जनित गतिवीदियों के तहत खत्रे में जलिया स्थान या इनमें से कोई नहीं और इस question का right answer है मानव जनित गतिवीदियों के तहत खत्रे में जलिया स्थान मानव जनित गतिवीदियों से उत्पन प्रदूसर से खत्रे में इस्तित जलिया स्थानों को मेंट्रिक्स रिकोर्ड में रखा जाता है मानव जनित गतिवीदियों से उत्पन प्रदूसर से खत्रे में इस्तित जलिया स्थानों को मौन्ट्रिक्स रिकोर्ड में रखा जाता है नेक्स question नेमले कितमे से क्या जलवाई परवरतन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है आपके option से रास्टिय जल मिशन, प्रदूसर नियंतरन के लिए रास्टिय मिशन, सतत क्रसी के लिए रास्टिय मिशन, सतत आवास्त के लिए रास्टिय मिशन और इस question का right answer है प्रदूसर नियंतरन के लिए रास्टिय मिशन आपके options हैं जल मानक, पर्यावरन मानक, आर्किटेक्चर मानक, इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है पर्यावरन मानक, गिरहा मानक पर्यावरन मानक से संब्दित है दाची ग्राम रास्टे उद्यान कहां हैं? आपके options हैं जम्मो कश्मीर, हिमाचल परदेश, उत्राखन, पंजाब और इस question का right answer है जम्मो कश्मीर पर्ची ग्राम रास्टे उद्यान जम्मो कश्मीर में स्रीनेगर से 22 किलो मीटर दूर है इसका मुख्य जानवर बारे सिंगा है नेक्स question कार्टा जेना प्रोटोकॉल किसके स्रक्षित उप्योग, इस्थान अंतरण और हैंडलिंग के बारे में है आपके options हैं ना भी किये कच्रा, आक्रामाग, विदेसी प्रजातिया, संसोदित जीवित जीव में से कोई नहीं इस question का right answer है संसोदित जीवित जीव यानि की LMO कार्टा जेना प्रोटोकॉल 29 फरवरेट 2000 को हस्ताचरित हुआ और 11 सेटमबर 2003 से लागो हुआ ये LMO की स्रक्षित उप्योग, इस्थान नंतरण और हैंडलिंग के बारे में है next question right data book किन खत्रे में इस दित प्राणियों की लिस्ट है आपके options है केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो या ये तीन और इस question का right answer है ये तीनो right data book उन प्रजातियों की सूची है जो खत्रे में होती है हर right data book में जानवर या प्रच अत्वाफंगी की लिस्ट होती है जो खत्रे में होती है next question ऐसे ही और questions के लिए keep watching channel, thank you